नमस्कार CSK News में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत हो दोसाज दिन भर की जो फटा फट ब्रेकी निज निकल क्या रही है आपको बथा दे दोस्तों फिलाल किसान अंदोलन को लेकर संसद में अजीद दोवाल और दिल्ली पुलिस कमिशनल ने ग्र S400 सुरूस भारत को इस साल दे देगा ब्रमास S400 भारती सैनिकों ने शुरू की ट्रेनिंग जीए बड़ी ख़बर ये भी आपको बताएंगे तो दोस्तों सब कुछ ख़बर एकर करके विस्तार से बताएंगे ग्रेटा थनबर एक्सपोज हो चुकी है पूरी तरीके से खा से मंतरी ने एक्सपोज कर दिया है कांगरास पार्टी को पूरी तरीके से ये भी आपको बताएंगे लेगे उनसे पहले अगर आपने चैनल को भी देख सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और अगर आप भी मानते का प्रधान मंतरी मोधी है तो और साली इंडियान आर्मी के लिए जैहिन लिखना मत भूलेगा दोस्तों दसल पहली बड़ी खबर निकल किया रही है दोस्तों आपको बता दे फिलाल S-400 इंडिया रोल्स भारत को इस साल दे देगा ब्रहमास S-400 मिसाइल भारती ये साहरिकों ने परिश्ण सुरू किया जिया ट्रेनिंग लेना रोस में बड़ी खबर निकल किया रिचेन और पार्क की खायर नहीं है रसिया ने एलान किया है को इस साल भारत के आखरी ताके S-400 इंडिया डिफेंस सस्टम भारत को सौपदेगा S-400 मिसाइल डिफेंस सस्टम बनाने वाले रोसी कमपनी ने कहा है कि भारत के साथ समझाओते को उत्ता हैं समय में पूरा किया जाएगा इससे पहले रोसी सेना के तकनीकी सहयोग मामले की डिरेक्टर बलादी मेर दोज जोव ने खुलासा किया था कि फिलाल भारतिय सेना के विसे सग्ये ने इस ब्रह्मास को चलाने के लिए ट्रेनिंग भी शुरू कर दी है दोजो ने ये भी कहा है कि इस साल में आखरी तक भारत को ये प्रणाली दे दी जा सकती है निकाह है कि भारती अभी से सग्ये रूस पहुंच गये हैं और उन्होंने एस पॉर हंडेट को चलाने की ट्रेनिंग सुरू कर दी है भारत में वर्ज दोजार पंदरा में रस्या के साथ एस पॉर हंडेट को खरीदने की इच्छा जताई है और अक्टूबर 2018 में रूसी राश्वदी ब्लाद मेर पूतिन की भारत यात्तरा के दवरान इस समझावते पर साक्षर हुआ था तो दोस्तों ये एक बड़ी ख़बर निकल के आ रहे हैं कल घोसी चक सनिवार घोसी चक का जाम को लेकर केंदरिया ग्री मंतरी में सा से एक एहम मुलाकात की है गुरुआर को दोनों के बीच संसद भवन में उचस्त्री बैठक हुई है सूत्रो का कहना है कि इस बैठक में एनसे अर्जी डोवाल भी मुझूद थे संसद में ग्री मंतरी के दफ्तर में ये बैठक बलाए गई है बताया जा रहा है कि दिल्ली पूलिस कमिश्णर दिल्ली में किसान आंदोलन को देखते हुए जो माहौल है उसको लेकर ग्री मंतरी सा को अपडेट किया है आगे और क्या किया जाना चाहिए इसको लेकर आपको बता दे जिस तरीके से भारत विरोधी साजिस्ट विडिये से सरची जा रहे है और बड़ पैमाने पर फरजी किसानों के फंडिंग हो रहा है उस पर NSA अजीट डोवाल की नदर है और कड़े अक्सन की तैयारी में ग्रिमंत्राल है हम चलते एंगले अपडेट लेते हैं दोस्तों बाइडन सरकार ने सौधी अरब को दिया एक और जटका इरान को दी रहा हजी है अमेरिकी राश्पती जो बाइडन की सरकार ने सौधी अरब को छटका दिया है बाइडन प्रसासन ने गुरुवार को घोशना की है कि अमेरिका अब यमन में सौधी अरब के 5 साल के पुराने सैन अभियान में सायोग नहीं देगा यमन में एरान समर्थित, हुरूती विद्रोहियों की कलाब सौधी अरब और यूवाई ने पिछले 5 साल में सैन अभियान छेंड रखा है जिन में स्कूली बच्चों समेत आम लोगों की जाने भी गई है अमेरिका के इस फैसले को एरान के हक में माना जा रहा है राश्मदी बनने के बाद बाइडन पहली बार विदीस मंत्रा ले गए और वहां मौजूद राजनाइकों से बाचीत भी की थी बाइडन ने राजनाइकों से कहा कि इस युद्ध को खत्म करना होगा एमन में युद्ध की वज़ा से एक मान भी ये संकट और रणे नीतिक द्राजदी का जन्मूध था बाइडन इस फश्ट कर दिया है कि उनकी सरकार में लोकतांतरिक मूल्यों और मानुवा धिकारों को प्राथ मिकता दी जाएगी हम चलते हैं लिपडेट लेते हैं दोस्तों फिल्हाल बड़ी ख़बन निकल के आ रही है जहां पार अमेरिका प्रसासन ने किया बड़ा एलान बाइडन का कड़ा संदेश अमेरिका इस बैक चीन के खिलाफ लिया बड़ा एक्शन अमेरिका की राश्पती जो बाइडन ने गुरवार को अपना पहला अन्ना राजना एक भाश्र दिया है उन्होंने वैसिक मंच से चीन को कड़ा संदेश दिया है उन्होंने का कि अमेरिका इस बैक जोचना कर दी है राश्पती बाइडन ने कहा है कि चीन द्वारा पेस की जाने वाली चुनवतियों का अमेरिका सीधे तोर पर सामना करेगा लेकिन साथ ही इस हित में बीजिंग के साथ मिलकर काम करने से भी नहीं कतराएगा बाइडन ने विदेश वंतराले के करमचारियों को फौगी बाटम मुख्याले में संबंदित करते हुए चीन द्वारा आर उन्होंने कहा है कि अमेरिका के हित की बात आती है तो हम बीजिंग के साथ मिलकर काम करने को भी तैयार हैं हम चलते एंग्ले अपडेट लेते हैं दोस्तो बड़ी खबर निकल के आ रहे है जहां पर आपको बता दे फिलाल बाईडियन सरकार ने सुधिय अरब को दिया घटका जिया एरान को कईने के एक तरी करीके समचलते हैं अग्ले बडेट लेतेbew को बास्क्यार दोस्तो आपक को WHO के सामने पूरी दुरता से उठाया इसके बाद WHO ने पोटल पर स्पाष्टी करण के लिए एक डिस्क्लेमर भी जारी कर दिया वीदेश राजय मंत्री वी मुरली धरन ने राजय सभा को एक प्रश्ण के लिखित उत्तर में यह जानकारी दी है उने से पूछा गया कि क्या WHO की बेफ साइट पर डाले गए भारत के नक्से में के अंदर सासित प्रदेश जमो कस्मीर और लद्दा को अलग रंग में दिखाय गया था जवाब में मुरली धरन ने बताया है कि WHO के समझ उनकी बेफ साइट पर भारत के नक्से गलत चित्रा का मुद्दा उचस्तर पर पूड़ी दृढ़ता के साथ उठाय गया है तो ये बड़ी खबर हम चलते हैं इंगले अपडेट लेते दोस्तों आपको बता दे ग्रेटा थनबर के बारे में हुआ खुलासा जी है ग्रेटा को खालिस्तानी समर्थक संक्ठन ने मुहिया कराई थी टूलकित भारत की योग वाली चबी विगाड़ना था मकसद नग्रिजिकानूनों के खिलाब जारी किसान अंदोलन की यार में भारत विरोधी विदैशी प्रफोगेंडा की अपकलाई खुलने लगी है किसान अंदोलन की समर्थन में परियावरण कार करता ग्रेटा थनबर्ग और एक और टूलकित ट्विस्ट किया गया है जिस पर हंगामा खड़ा हो गया है अर अब उस टूलकित को लेकर बड़ा खुलासा हुए अपरा रंबिक जियाच में पता चला है कि इस टूलकित को कैनड़ा स्थित खालिस्तान समर्थक संग्ठन दोरा तयार किया गया था इस टूलकित को अगदेश से भारत की छबी को खराब करना था ग्रेट अथनबर को दोरा ट्वीट किये गया है इसे टूलकित को एक सब भोसित खालिस्तान समर्थक एम्मो धाली वाल दोरा सहस्थापित पीस फॉर जस्टिस दोरा तयार किया गया था ये संग्ठन कनड़ा के वैंकूवर में स्थित है इस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में भारत के खिलाब लच्छित कारियों की सूची को विस्तार से लिया लिखा गया था टूलकित में भारत के योग चाय और विश्व गिरु वाली छबी को नुकसान पहुचाने की बात कही गई थी इतना ही नहीं टूलकित में छब दीज जनवरी को प्रवासी भार्कियों दोरा वैसिक ब्योधान डालने और क्रिसी कानूनों को नेरस्ट करने की बात भी कही गई थी हम चलते ग्लिप्रेट लेते हैं दोस्तों फिलाल राज्य सभा में किर्शी मंतरी ने कहा है कि कानूनों में संसोधन का मतलब ये नहीं किनमें कोई कमी कीजा जिहाँ राज्य सभा में सुकूरवार को भी किसानों का मुद्दा चाया रहा सदन में राश्वदी के अभी भाशवड़ पर धन्यवाद प्रस्ताव पर शर्चा जारी रहे वह भीपच की नेताओं ने सरकार से तीनों कानूनों को वापस लेने की मांग की भाशवड़ ने अपने राज्य सभा सांजदों को आठ फरवरी से बारा फरवरी तक सदन में मवजूद रहने के लिए तीन लाइन का वेप जारी किया था क्रिसी मंतरी नरेन सिंग तोमर उपरी सदन में सरकार का पक्ष रखे हैं वे क्रिसी सुधार कानूनों और आंदोलन को लेकर आगे के रोड मैप को लेकर सरकार का रुख बता रहें क्रिसी मंतरी के बयान को लेकर बच के हंगामे के भी आसार थे लेकिन आपको बता दे खास करके जिस तरीके से देश विश्विरोधी एजटा क्यनेडा से खालिस्ताई चला रहे हैं ठीकक सी तरीके से देश विरोधी एजनेडा बिपच पर यह रहे है तो यह हमला बोला है ताकि 15 मही तक सभी पंचायतों का गठन किया जा सके 15 मही तक की जिला पंचायत से दस्वर ब्लाक परमकों का चुनाओ कराने के नर्देश दे दिये गए है कोट ने पंचायत चुनाओ के लिए आरक्षन का कार्य 17 मार्ज तक पूरा करने के नर्देश दिये गए है हाई कोट ने इस से पुर्व मई में चुनाओ कराने के नरवाचन आयोग के पस्ताओं को नामंजूर कर दिया था विनोदुपाद धाई की याजक्यापर नयमूर्थी, एमेन, बंडारी और नयमूर्थी, आर, आर, अगरवाल के कुछ निया देश दिया है यूपी में इस भार 55 जिला पंचायत, 826 शेत्र पंचायत, 58,000 ग्राम पंचायत, 3,051 जिला पंचायत सामिल है तो इस तरीके से हम सलते इंग लिप डेट लेते हैं दोस्तों बड़ी खबन निकल के आ रही है टिक टॉक अफ्लोड करने वाले का आई-पी एड्रेस गूगल से मागेगी दिल्ली पुलिस खुलेंगे कई राजिया दरसल किसाना अंधोलन को लेकर सोसल मीडिया पर अफ्लोड हूए टूल किट का मामला तूल पकड़ता जा रहा है दिल्ली पुलिस गूगल से उस आई-पी एड्रेस और लोकेशन की जानकारी मागने जा रही है जहां से पहली बार टूल किट को गूगल डॉक्स पर अप्लोड किया था इसकी जानकारी दिल्ली पुलिस के सूत्रों से मिली है आईपी अड्रेस और लोकेशन के जरी उस सक्स को ढूड़ने मदद मिलेगे जिसने चूलकिट को तयार किया है और गूगल डॉक्स पर भी अपलूड कर दिया है दिल्ली पुलिस ने ग्रेटा थनबर्ग दारा सेर किये गए टूलकिट को लेकर लेखक के खिलाफ फायार भी दर्ज की गई है दिल्ली पुलिस के एसपसल सीपी क्राइम प्रभीर रंजन ने 26 जनवरी के दिन कोई हिंसा को सूनियोजित साजिस भी बताया है इसके साथ ये भी कहा है कि FIR टूलकिट के लेखक के खिलाफ धर्ज की गई है ना कि ग्रेट थनबर्ग के खिलाफ तो ये भी बड़ी ख़बर है लेगिन दोस्तो सिकन जात हो जारी है हम चलते हैं कि लेख डिली पुलिस ने जारी की घड़तंतर दिवस हिंसा के आरोपियों की तजबीर CCTV फोटेज और वाट्सप वीडियो से होगी पैसान अरसल दिली में घड़तंतर दिवस को धिन ट्रैक्टर रैली के दोरान कोई हिंसा की जांच जारी है जांच में तेजी दिखाते हैं कुछ लोगों की पैचान पेशियल एनालेटिक्स के जड़िये की है जानगारी के मताबिक सेंट्रेल इंडरेस्ट्रियल सेक्यरिटी फोर्ट से सी आईसाफ की ओर्ट से मिले सीसी टीवी फोटेज की मदद से वयाली संदिख्धों की पैचान ही है तो दोस्तों कहीने के एक तरीके से ये मामला गंभीर है और सरकार एक्शन तो लेगे कड़ा सिकंजा करेगी बचने वाला नहीं है कोई हम चलते इंगले अपडेट लेते हैं दोस्तों फिलार असम विधान सभाच चुनाव के बीच हेमन्त विश्व सर्मा बोले मुझे मुझे मले बनने के लिए मिया और मुसल्मानों के वोटों की जुरूत नहीं है बड़ी खबन निकल क्या रही है जियां असम विधान सभाच चुनाव 2021 असम में चुनाव से पहले सियासी बयान वाजी तेज हो गई है इसी बीच राजी के स्वास्थ, सिछ्छा और वित्य मंत्री हेमन्त विश्व सर्मा बड़ा वयान दिया है मीडिया रिपोर्ट के मताबिक हेमन्त विश्व सर्मा का कहना है कि भाजपा को असम में बंगाली मूल के मुस्लिम समुदाय के वोटों की जरूत नहीं है हेमन्त विश्व सर्मा ने मिया मुस्लिम समुदाय के लोगों को सांपरदाइक बताया है ये समुदाय असम की सांस्कृतिक और असम की भासा से छोड़ छेड़ शाड़ करने की गदविदी में सामेर है तो इस तरीके से दोस्तों नों गाया है कि हमें मुसलमानों और कठमलों के वोटों की जरूरत तो नहीं है तो दोस्तों हम चलते हैं अपडेट लेते हैं बंगाल रथ हयात्रा ममता सरकार डाल सकती है अडंगा बीज़े वर्गिये बोले कोई नहीं रोक सकता जियां प्रसासन नहीं रोक सकता है दर्सपर शमंगाल में विधान सभा की चुना होने है ऐसे में सभी पार्टी लोगों को अपनी तरफ से करने की तैयारियों में जूटी हुई है इसी कड़ी में भाजपा फरवरी और मार्च के महीने में रथ यात्रा निकालने वाली है भाजपा की इस रथ प्रस्तावित रथ यात्रा को लेकर कॉलकता उच्छ न्याले में याजक्या दायर की गई है वही का जा रहा है कि ममता सरकार भी भाजपा को यात्रा निकालने की अनुमती देने के मोड में नहीं है हाला कि TMC ने सफाय देते विये कहा है कि उसने किसी भी यात्रा को अनुमती देने से मना नहीं किया है दूसरी और भाजपा नेताओं के एक प्रतनिधी मंडल ने सुकरवार को चुनाव आयोग से मुलाकात की है पार्टी नेता भूपेंद्र यादो सहित पश्वी बंगाल के भाजपा नेताओं के एक प्रतनिधी मंडल ने भाजपा निरवाचा नायोग से मुलाकात की है यादो ने कहा है कि फलाल कई चरणों में मतदान होगा टीमसी के इसारे पर काम करने वाले अधिकारियों को बदल दिये जाना चाहिए प्रतनिधी मंडल ने बंगाल में केवल प्रसुक्षित केंद्रीय पुलिस भलो के सताधस्यों को तैनाथ करने की मांग की है ताकि चुनाओ प्रक्तिया में निस्पक्षिता, गरिमा और पवित्रता सुनेशित की जा सके हम चलते एंगले ब्रेट लेते हैं टिक टॉक अपलोड करने वालों का आईपी एड्रेस गूगल से मागेगी दिल्ली पुलिस खुलेंगे कई राजजी है किसान अंदोलन को लेकर सोसल मीडिया पर अपलोड हुए टूल किट का मामला तूल पकड़ता जा रहा है दिल्ली पुलिस गूगल से उस आईपी एड्रेस और लोकेशन की जानकारी मागने जा रही है जहां से पहली बार टूल किट को गूगल डॉक्स पर अपलोड किया था इसके जानकारी दिल्ली पुलिस ने सुत्रों से मिली जानकारी है आईपी एड्रेस और लोकेशन के जरी उस सक्स को ढूड़ने में मदद मिलेगी जिसने टूल किट को तयार किया है और गूगल डॉक्स पर अपलोड किया है दिल्ली पुलिस ने ग्रेटा थनबर द्वारा सेयर किये गए टूल किट के लेखक के खिलाफ दर्ज की है दिल्ली पुलिस के एस्पेसल सीपी क्राइम प्रभीर रंजन ने 26 जनौरी के दिन हुई हिंसा को सुनी हो जिस साजस बताया था इसके साथ ही ये भी कहा है कि एफ आई आर टूल किट के लेखक के खिलाफ दर्ज की गई है ना कि Great Thunberg के खिलाफ Great Thunberg खिलाफ आपको बता थे कि फैले सोसल मीरिया पर अफवा और थी कि F.I.R. Great Thunberg के खिलाफ होई है आपको बता थे कि Sweden की Great Thunberg ने गुरुआर को ट्वेट करके कहा है कि मैं अभी भी किसानों के साथ करी हूँ और उनके अस्तान देपूंड जुरुत प्रदर्सन का समर्थन करती हूँ अमसलति इंगले प्राज्य सभा लाइब तो मर बोले किसानों से दो महीने तक यही पोस्ता रहा कि किर्शी कानूनों में काला क्या है लेकिन कोई अभी तक नहीं बता पाया है उनने का है फलाल एक राज्य के छोड़ कर और किसी भी राज्य में नहीं हो रहे हैं इस तरीके के पतर संजिया आपको बता दे राज्य सभा में कृशी मंतिर नरेन सिंग तो मनने का है फलाल खरीद में परदर्सता है है इसके लिए एक हजार मंडियों को इनाम मंडी की रूप में परिवर्तित किया गया है हमारी कोशिश रही है कि किसानों की आमदनी दोगनी हो क्रिसी सुधार विल भी इसी दिसा में महत पूर्ण कदम है मैं किसानों से कहना चाहता हूँ कि नरेन्रमोदी किसानों के लिए समर्पित हैं और रहेंगे आगे देश बढ़े गाउं आगे बढ़े और किसान आगे बढ़े इन्ही उत देशों के साथ किसान काम कर रहे है हम चलते हैं इंगले अपडेट लेते हैं दोस्तों बड़ी खबर निकल के आ रहे हैं आपको बताए फिलाल वाटसप की नई प्राइबेसी पॉलिसी को चुनोती देने वाली CAIT की आजके पर सुनवाई से सुप्रिम कोट का इंकार जिया है भारत के मुखे नैधिस जस्टिस सरत अर्बिन बोबड़ी के धच्चता वाली पीट ने दिल्ले हाई को जाने को कहा है दरसर जानकारी इसमें वाटसप ने अपनी नई प्राइबेसी पॉलिसी पेस की है इसमें बताया गया है कि वाटसप कैसा यूजर्स के डेटा का प्रोसेसिंग करता है उन्होंने फेस्बुक के साथ किस तरीके से साज़ा करता है नई पॉलिसी में खा गया है कि वाटसप क ट्विटर पर ये स्पष्ट किया है कि किसी का भी आठ फर्वरी तक सैमत नहीं होने पर एकाउंट सस्पेंड यहाट आए नहीं जाएगा हम चलते एंगले अपडेट लेते हैं दोस्तों कल दिल्ली में नहीं होगा किसानों के चक्का जाम राके इस्टिकैद बोले जो जहाँ है वहीं करे प्रदर्संग किसानों के खिलाब जारी किसान अंदोलन करने तरुत कर रहे भारतिय किसानी ओनियन के राश्य प्रवक्त राके इस्टिकैद ने का छे फर्वरी को होने वाला चक्का जाम दिल्ली में नहीं होगा उन्होंने समर्थकों से अपील की है कि जो लोग जहाँ हैं वहीं रहें और कहीं न जाएं चक्का जाम सांतिपूर्ण तरीके से करेंगे नयकरशी कानूनों को वापस लेना और MSP पर कानून वनाए जाने की मांग करती हुए अंदोलन कर रहे किसान नेताओं ने चक्का जा तीन बजे तक ये सड़कों को ब्लाग भी करेंगे तो दोस्तों ये एक बड़ी ख़बर निकल के आ रही हैं फिलाल दोस्तों आज की बड़ी ख़बर में इतना है लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आ है तो लाइक करें शेयर करें लेकिन कहीं नेकर तरीके से किसान सरे नहीं चाहिते हैं तो दोस्तों फिलाल बड़ी ख़बर में इतना है लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें कमेंड को में अध्यम साहब अपनी राय देनना फूर इस वीडियो तो नहीं जैहिन जै भारत